नीलकमल सिंह कोई भोजपुरी के लिए नाम नहीं बल्कि एक ब्रांड है, ब्रांड ऐसा ब्रांड जो अब पवन सिंह और खेसारी लाल यादव से आगे निकल रहा है और पवन और खेसारी के एक तरफा राज को भोजपुरी में खत्म करके अपना लोहा मनवा रहा है। नीलकमल सिंह के आवाज का जादू वाकई में कहा जाता है कि बहुत कम गायक हैं जो नीलकमल सिंह जैसा गाते हैं। कई दफा कहा जाता है कि भोजपुरी में पवन सिंह जैसा शानदार गायक कोई नहीं आया और नीलकमल सिंह पवन सिंह से आगे निकल रहे हैं, मतलब कि पवन सिंह और नीलकमल सिंह के गायकी में तुलना की जाती है। अब जब नीलकमल सिंह, पवन सिंह और खेसारी लाल यादव का गाना आया तब इसके बाद दिखता है कि सात घंटे में नीलकमल सिंह के गाने पर दो मिलियन व्यूज है और अगर खेसारी लाल यादव के गाने की बात करेंगे तो 1.8 मिलियन एक दिन के बाद, मतलब कि आज दूसरा दिन हो जाएगा। और इधर पवन सिंह का गाना भी एक दिन के बाद एक दशमलव चार मिलियन, मतलब कि पवन सिंह सबसे पीछे। इसी पर आगे बातचीत करेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। नीलकमल सिंह की वाकई में जितनी तारीफ होनी चाहिए उतनी नहीं हो पाती। इसका कारण है कि पवन के खेसारी के विवाद में भोजपुरी का पूरा का पूरा जो लाइमलाइट होता है वो सिर्फ इन दो स्टारों के इर्द गिर्द घूमता रह जाता है। बल्कि नीलकमल सिंह जैसा गायक जो एकदम बढ़िया गाना गाकर अपने आप को पवन और खेसारी से अब ऊपर बढ़ा चुका है, उस नीलकमल सिंह के बारे में लोग चर्चा करना भूल जाते हैं। हालांकि नीलकमल सिंह अब किसी चर्चा के मोहताज नहीं है, क्योंकि नीलकमल सिंह का नाम अब ब्रांड बन चुका है और नीलकमल सिंह का गाना लोग उनका फोटो देकर प्ले कर देते हैं कि हाँ नीलकमल सिंह गाया होगा तो अच्छा ही होगा। फिलहाल इन तीन गानों की बात करते हैं। नीलकमल सिंह का गाना आता है नथुनिया पर गोली मारे, पुराना गाना भोजपुरी का सैया हमारे रे नथुनिया पे गोली मारे। टी सीरीज ने उसका रीमेक बनवाया नीलकमल सिंह के। नीलकमल सिंह गाना गाते हैं और सात घंटा में दो मिलियन व्यूज। इधर पवन सिंह का गाना आया, खेसारी का गाना आया। खेसारी हालांकि गाने में केवल एक्टिंग करते हैं, लेकिन इनका एक्टिंग में जो एक्सप्रेशन आता है और गाने का जो बोल होता है दबंग वाला, वो देखकर कहा जाता है कि कोई बच्चा इससे अच्छा एक्टिंग कर देता खेसारी लाल यादव की जगह पर, जिसको देखकर वाकई में लगता कि हाँ गाने के अंदर वो सूट कर रहा है।
गाना में पैसा बेशक ज्यादा लगा है, लेकिन खेसारी अपने एक्सप्रेशन से गाने को भुना नहीं पाए हैं, ये कहने में कोई दो राय नहीं। इधर पवन सिंह का गाना जो अटक गया, नहीं चल पाया, तीसरे नंबर पर चले गए। और नीलकमल सिंह का गाना इन दोनों के बाद आता है और आते ही नीलकमल सिंह का गाना धमाल मचा देता है। नीलकमल सिंह का गाना टी सीरीज हमार भोजपुरी, मतलब कि भोजपुरी के लिए टी सीरीज का जो चैनल है उससे रिलीज हुआ और रिलीज होकर सात घंटे में जब तक हम शूट कर रहे हैं वीडियो, तब तक इस पर उन्नीस लाख पंद्रह हजार एक सौ उनहत्तर, मतलब कि लगभग लगभग दो मिलियन व्यूज गाना बटोर चुका है। और जब तक आप वीडियो देखेंगे तब तक ना जाने नीलकमल सिंह का गाना कितना मिलियन व्यूज बटोर चुका होगा। लेकिन एक बात तो है कि नीलकमल सिंह ने अपने मेहनत के दम पर भोजपुरी में अपने नाम को ब्रांड बना दिया। और वाकई में कहा जाता है कि अगर टैलेंट हो तो टैलेंट छुपता नहीं है। नीलकमल सिंह विवाद में नहीं रहते, एक आध मौकों को छोड़ दिया जाए तो, लेकिन नीलकमल सिंह का गाना बसता है। हम आप सर्च करके जाके नीलकमल सिंह का गाना सुनते हैं क्योंकि हमको अच्छा लगता है। फिलहाल अब तीनों गानों के बारे में हमने आपको बता दिया। नीलकमल सिंह के बारे में अगर तारीफ की जाए तो इसलिए भी तारीफ होनी चाहिए क्योंकि भोजपुरी में पवन सिंह के बाद कोई सैड सॉन्ग का बादशाह कहा जा रहा है तो वो नीलकमल सिंह है। नीलकमल सिंह अगर कोई सैड सॉन्ग गाते हैं तो वाकई में वो गाना आपके दिल में उतर जाएगा। भक्ति गाना गाते हैं वो गाना भी आपके दिल को छू जाएगा। और नीलकमल सिंह पर आपकी क्या राय है, आप इनके गाने सुनते हैं तो आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बाकी के तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।